ओम शांति। आज आपका तिरासवें दिन का वरदान और इस वरदान में परमपिता परमात्मा या बाबा या अल्लाह या हमारे परवरदिगार परमेश्वर जो कहे, लेकिन मीठा वर्ड तो बाबा ही है। तो बाबा कहते हैं, आज हमें समझाते हैं कि पुरुषार्थ करना, इसको हम इंग्लिश में बोलें तो हम इसको हार्ड वर्क कह देते हैं, मेहनत करना, या हम किसी और भी तरीके से इसको यूज़ करते हैं दिन भर में। तो परमात्मा कहते हैं पुरुषार्थ करते करते कभी कभी हम क्या करते हैं, हम थक जाते हैं, तो हम कहते हैं कि पुरुषार्थ तो कर रहे हैं, गलतियां हो रही हैं क्योंकि हम पुरुषार्थी हैं। ये परमात्मा कहते हैं कि अपने जीवन को सुधारना है, मन में शांति चाहिए, सुख चाहिए, आनंद चाहिए, तो पुरुषार्थ यथार्थ होना चाहिए, सच्चा होना चाहिए, दिल से होना चाहिए। नहीं तो वो पुरुषार्थ सिर्फ बाहर का दिखाने वाला हो सकता है, या तो फिर आलस्य या अलबेलेपन वाला पुरुषार्थ हो सकता है। तो आइए देखिए परमात्मा गहराई से आज हमें क्या समझाते हैं इस वरदान में। तो बाबा कहते हैं पुरुषार्थ शब्द को यथार्थ रीति से यूज़ कर। किसी भी चीज़ को हम या तो सच्चे तरीके से यूज़ करते हैं या तो फिर उल्टे तरीके से यूज़ करते हैं। तो ये यथार्थ तरीका है क्या, देखें। कर सदा आगे बढ़ने वाले श्रेष्ठ पुरुषार्थी भवा, ऊंचा पुरुषार्थी। अगर आपको हार्डवर्क भी करना है तो ऊंचा करें, लेकिन यहाँ पुरुषार्थ का शब्द का मतलब अब हम समझेंगे, बहुत गहरा मतलब है, विस्तार में चलें। कई बार पुरुषार्थी शब्द भी हार खाने में व असफलता प्राप्त होने में अच्छी ढाल बन जाता है। कहीं कहीं फेल हो जाते हैं हम, क्रोध आ गया, अहंकार आ गया, ईर्ष्या आ गई, घृणा आ गई, कैसे लोग हैं, ऐसे क्यों हैं, या क्रोध आया किसी के ऊपर, या अहंकार में आ गया, हमें पता भी नहीं चला कि हम अहंकार में हैं कि नहीं हैं। हम अपने आप को सिद्ध करने में लगे कि नहीं ये अहंकार नहीं था, ये तो राइट और रॉन्ग की बात थी, तो राइट जो था मैंने राइट कहा, रॉन्ग जो था रॉन्ग कहा, वो भी एक सूक्ष्म अहंकार है। तो कई सारी चीज़ें होती हैं, इसको हम कहते हैं नहीं ये तो क्या है, पुरुषार्थ कर रहे हैं अभी हम, है ना। तो बाबा कहते हैं जब कोई भी गलती होती है तो कह देते हो हम तो अभी पुरुषार्थी हैं, अभी तो हम बच्चे हैं, अभी अभी तो मैंने मुरली पढ़ना शुरू किया, अभी भी तो मेडिटेशन करना शुरू किया मैंने, तो इतना जल्दी कैसे चेंज होगा, है ना। तो हम इस चीज़ को भी क्या करते हैं, ढाल बना लेते हैं, गलती होती है तो ढाल बनाते हैं। लेकिन परमात्मा कहते हैं कि वो ढाल बनाते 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 कहीं हम उसी डाल के ऊपर ना बैठ जाएं कि वहाँ से हम हटे ही ना और हमेशा इसी चीज़ का बहाना मानते रहें। तो परमात्मा कहते हैं लेकिन यथार्थ पुरुषार्थी, अब क्या होता है यथार्थ पुरुषार्थी, कभी हार नहीं खा सकते, वो हार नहीं खा सकते, क्योंकि पुरुषार्थ शब्द का यथार्थ अर्थ है स्वयं को पुरुष अर्थात आत्मा समझकर चलना। आत्मा पुरुष, मैं अगर अपने आप को आत्मा समझूं तो मैं इन कर्मेंद्रियों की मालिक हूँ। आंखों का मालिक, आंखें बुरा नहीं देखेंगी, मुख बुरा नहीं बोलेगा, कान बुरा नहीं सुनेगा, त्वचा, हाथ और पैर से और अंगों से कुछ बुरा नहीं होगा, जैसे कि काम, क्रोध, लोभ, मोह, अहंकार के द्वारा। आंखों से भी तो क्रोध दिखा सकते हैं ना, मुख से ही नहीं सिर्फ। तो परमात्मा कहते हैं कि अगर हम अपने आप को आत्मा समझेंगे तो मैं आत्मा अपने आत्माभिमानी स्वरूप में स्थित ड्रामा जो चल रहा है सृष्टि का उसको देख रही हूँ आत्मा में। मुझे सबके ड्रामा को देख करके इच्छा मात्रम अविद्या, कोई इच्छा ना रख करके साक्षी होकर के सबके ड्रामा को देखना है। मेरे को अपने भी पार्ट को देखना है कि मुझे हीरो पार्ट बजाना है कि मुझे विलन का पार्ट बजाना है, क्योंकि पुरुषार्थ तो एक ही है, एम तो एक ही है ना हमारा, कि हमें परमात्मा के जो गुण है, अगर मैं उनकी रचना हूँ, ये शरीर तो मेरे माता पिता ने मेरे को दिया, लेकिन मैं अगर आत्मा परमात्मा की रचना हूँ तो मुझे उन जैसे गुणवान बनना है, उन जैसा शक्तिशाली बनना है। ये मेरा एम ऑब्जेक्ट हो गया। मुझे दिव्य गुणधारी बनना है, डिवाइन सोल बनना है, दैवी आत्मा बनना है। ये मेरा एम ऑब्जेक्ट हो गया। अगर अपने आप को आत्मा समझे, अगर पुरुष समझे, पुरुष होगी आत्मा इस शरीर की मालिक, तब इसको पुरुष कहते हैं आत्मा को, आत्मा एक बिंदी प्रकाश। तो परमात्मा कहते हैं लेकिन यथार्थ पुरुषार्थी कभी हार नहीं खा सकते, क्योंकि पुरुषार्थ शब्द का अर्थ, यथार्थ अर्थ है स्वयं को पुरुष अर्थात आत्मा समझकर चलना। जो भी कर्म करते हुए आत्मा समझे, औरों को भी आत्मा समझे। आत्मा समझना मतलब हर एक आत्मा का पार्ट फिक्स्ड है। जैसे एक होती है ना, आप किसी डिस्क को अगर इरेज नहीं कर सकते हो, किसी सीडी को अगर आप इरेज नहीं कर सकते हो, आती थी पहले सीडीज जिनके ऊपर आप ओवरराइट कर सकते थे, लेकिन कुछ थी सीडीज जिनको आप ओवरराइट नहीं कर सकते थे। तो आप वो सीडी हो, आप वो आत्मा हो, आप वो मेमोरी कार्ड हो जिसको आप अनलॉक करके ओवरराइट नहीं कर सकते, डिलीट नहीं कर सकते। हर एक का पार्ट फिक्स्ड है। क्यों? मन, बुद्धि, संस्कार। संस्कार जो आत्मा आपके अंदर है उसी अनुसार तो वो आत्मा अपने कर्म करेगी। तभी तो दो बच्चे भी एक घर के होते हैं, चाहे वो ट्विन्स हों, जुड़वे हों, लेकिन दोनों की डेस्टिनी अलग-अलग होती है, क्योंकि उनके संस्कार अलग हैं, वो आत्माएं अलग हैं। शरीर एक माँ बाप से जरूर मिला है, लेकिन आत्मा ही अलग है। तो परमात्मा कहते हैं यथार्थ अर्थ है स्वयं को पुरुष अर्थात आत्मा समझकर चलना। ऐसे आत्मिक स्थिति में रहने वाले पुरुषार्थी तो सदैव मंजिल को सामने रखते हुए चलते हैं। अगर मैं आत्मा हूं तो मैं किसका बच्चा हूं? परमात्मा का। अगर मैं ये शरीर से देखूं तो नाम परमप्रीत, लेकिन शरीर का नाम परमप्रीत तो फिर कौन याद आएगा? शरीर के माता पिता। और वहीं पर मोह, वहीं पर अहंकार भी आ सकता है, ईर्ष्या भी, द्वेष, घृणा सब कुछ आ सकता है, लो कॉन्फिडेंस, हाई कॉन्फिडेंस सब कुछ आ सकता है उसके अंदर, अगर शरीर समझ कर चले। लेकिन अगर आत्मा समझ कर चले तो मैं किसका बच्चा? तो श्रेष्ठ राजा का बच्चा जब अपने आप को राजा समझता है तो फिर वो रॉयल होके चलता है। मैं आत्मा परमात्मा का बच्चा हूँ तो मैं रॉयल होकर के चलूँ। तो परमात्मा कहते हैं ऐसे आत्मिक स्थिति में रहने वाले पुरुषार्थी तो सदैव मंजिल को सामने रखते हुए चलते हैं कि मुझे बनना किसकी तरह है, मुझे अपने पिता को कॉपी करना है। कौन? परम पिता को। तो सदैव मंजिल को सामने रखते हुए चलते हैं, वे कभी रुकते नहीं, गिरेंगे भी लेकिन उठ खड़े होंगे, रुकेंगे नहीं। हिम्मत उल्लास छोड़ते नहीं, दिल शिकस्त नहीं होते वो, क्योंकि वो सदा ये नहीं भूलते कि मैं बिंदी हूँ। बिंदी भूल गए तो परमात्मा बिंदी को भी, प्रकाश को भी भूल जाएंगे और लक्ष्य से दूर। तो इसको गहरे तरीके से फिर से समझे, सुने, पढ़ें फिर से और अध्ययन करें। इसके साथ ओम शांति।